और हमारे एक्जिट पोल के मुताबिक हैट्रिक लगा सकती है मोधी सरकार एक्जिट पोल में एंडिये को बहुमत अकेले बीजेपी पार कर सकती है जादूई आकडा ये बड़ी बात सामने आई है हमारे एक्जिट पोल में तो बड़ी बात exit pole में जो सामने आ रही कि BJP को अब तक 255 से 270 सीट, UP में NDA को 68 से 71 सीट मिलने की संभावना exit pole के मताबिक जो लोगों की मन की बात अभी तक सामने आई है, वो कुछ ऐसी तस्वीर पेश कर रही है कि NDA को UP में 68 से 71 सीट जब की अगर हम पूरे देश की बात कर ले तो अभी तक जितनी सीटों की तस्वीर हमने इस्ताफ की है, exit pole में उसके मताबिक 255 से 270 सीट जाती दिख रही है BJP के तरफ बीजेपी का शुरुबात से इनारा था आपकी बार 400 पार, बीजेपी के लिए 370 का लक्ष पिया मोदे ने निर्धारित किया था और NDA के लिए 400 पार का, लेकिन अभी तक तक जो पिक्चर है वो बता रही है और चले बात कर लेते हैं एक्जेपी के नतीजें का सार चिपा है एक्जेपोल के बात जब नतीजे आएंगे तब ये बाते सच साबित होती नजराएंगी हैट्रिक लगा सकती है मोधी सरकार अकेले बीजेपी पार कर सकते ही जादूई आकड़ा इसके लावा यूपी में अंडिये को 68 से 71 सीट का अनुमान है पांचवी बड़ी बात ये कि यूपी में बीजेपी को 47 फीजदी वोट मिल सकता है ये हमारा एक्जिट पूल कह रहा है वही चट्थी बड़ी बात उत्राखन की पांचो सीट बीजेपी के खाते में जा सकती है मध्रप्रदेश में अंडिये को 26-39 सीट मिल सकती है महाराश्ट्र में अंडिये को 32-35 सीट का अनुमान वहे दक्षण भात में अंडिये को 51-54 सीट यूपी में राम मंदिर का असर एक्जिट पूल के दोरान ऐसा दिख रहा है कि जो बाते सामने आ रही है जितनी सीट का अनुमान लग रहा है तो राम मंदिर का एक बहुत बड़ा असर है एक्जिट पूल की दस बड़ी बाते हमने आपको बताए उत्तरप्रदेश की टैरी आप देख सकते हैं यह अनुमान है यह एक्जिट पूल यह का अनुमान है एक संकेत है कि जब एक्जाक्ट पूल आएगा तो किस तरह की पिक्चर देखने को मिल सकती है असी में असी सीट जीतने का लक्ष लेकर बीजेपी आगे बढ़ रही थी लेकिन एक्जिट पूल यह बता रहा है कि 68 से 71 सीटे हैं पिछली बार कडबंधन सातियों को मिला कर एंडिये के खाते में 66 सीट गई थी और इस बार यह संकेत मिलने कि 68 से 71 सीटे जा सकती हैं और इंडिया ब्लॉक के खाते में 9 से 12 सीटे हैं अगर ऐसा था तो पश्चिम में जहां पिछली बार नुक्सान हुआ था वहाँ पर भी बीजेपी को फायदा हो सकता है एक्जिट पोल में यूपी में बीजेपी को बंपर सीट एंडियों को 2019 से जादा सीट मिलने का अनुमान है बीजेपी को यूपी में 68 से 71 सीट मिलने का अनुमान है जबकि पिछली बार पूरे गडबंदन को 66 सीट ही मिली थी आई एंडिया को 9 से 12 सीट मिलने का अनुमान है कॉंग्रेस को सिर्फ 30 से 6 सीट मिलने का अनुमान है अगर ऐसा भी होता है तो कॉंग्रेस के लिए फाय सीट जीत सकती है मतलब यह कि राइबरली के अलावा भी कुछी तोपर कॉंग्रेस पार्टी की जीत हो सकती है आलाकि राहूल गांधी सबारा विली से चुनावी रणय में हैं अमेठी से किषोरी लाल रहें पाकी कुछ और सीटे हैं जहाँ पर कॉंग्रेस पार्टी के जीत की संभावना दिखाई दे रही है ये संकेत हैं ये एक अमेट एक सीट वारण से भी है जहां से अजहर आए भी चुनाव मैदान में है कॉंग्रेस के कहना है और अखले इशादों का भी कहना है कि वहाँ पर चुनावी मुकाबला है लेकिन बीजेपी कह रही कि इस बार हार जीत का अंतर वहाँ पर इतना जादा होगा कि हर कोई स्तब दरह जाएगा चौंक जाएगा अगर यूपी में आखलों की बात करें तो एग्जेट पोल में एंडिये के लिए 68 से 70 सीटे हैं इंडिया ब्लॉक ले 9 से 12 सीटे हैं अदर्स के खाते में 0 सीटे हैं मतलब यह कि बहुत संभू है कि 2014 के तरह बीएसपी एक बार फिर से शुन्ने पर सिमड सकती है यानि कि 2019 में बीएसपी और एसपी का गड़ बंदन था तब बीएसपी के खाते में 10 सीटे गई थी और इस बार बीएसपी अकेले चुनाव लड़ रही है तो इसका नुकसान उठाने को मिल सकता है बीएसपी को एकजिट पोल तो यही संकेत दे रहा है एकजिट पोल यही संकेत दे रहा है कि बीएसपी शुन्ने पर सिमड सकती है लेकिन इंडिया ब्लॉक जिसमें की कॉंग्रेस और समाजबादी पार्टी मुखे तोर पर चुनावी मैदान में इसके अलावा एक सीट टीमसी को दी ग देख रही है उत्राखंड की अगर हम बात कर ले पांच की पांच यानि की क्लीन स्विप लगाने की हैट्रिक हो सकती है अगर इस बार जो एक्जिट पोल में तस्वीर दिख रही है वो एक्जिट पोल ही एक्जाक पोल में तबदील होता है तब पांच की पांच सीट एक और फिर बीजे पी के खाते में याने की क्लीन स्विप की हैट्रीक उत्राखण में बीजे पी लगा लेगी और एक्जिट पोल की इस टैली पर नज़र डालें तो उत्राखन में पिक्चर नहीं बदल रही है पांच की पांच सीटे बीजेपी के खाते में जा सकती है पांच सीटों पर बीजेपी को बढ़त के संकेत मिल रहे है मतलब जो 2014 में हुआ जो 2019 में हुआ वही उत्राखन में 2024 में भी हो सकता है यह हम आपको ग्राफिक्स के जरी और आसान करके बता रहे हैं आप देखे 68 से 71 सीटे अंडिय के खाते में जा सकती है 9 से 12 सीटे अंडिया ब्लॉक के खाते में जा सकती है और जो अदर्स का कॉलम आप देख पारे हैं वहाँ पर 00 लिखा हुआ है बिल्कुल तो आप कह सकते हैं कि फायदे में दोनों दिख रहे हैं एंडिया भी फायदे में इंडिया गड़बंदन भी फायदे में नुकसान किसे हो रहा बीएसपी को क्योंकि 2019 में 10 सीट बीएसपी ने जीती थी 5 समाजवादी पार्टी के खाते में हलांकि बीएसपी के तमाम सालज़ चिटक के इधर उदर हो गए बीजेपी में कॉंग्रेस में शामिल हो गए और अब बीएसपी को इस एग्जेट पोल के मताबिक नुकसान होता दिख रहा है जिरो शूर ने मतलब खाता भी नहीं खुलेगा यह संकेती हैं और इस बात की चर्चा हम आप कर भी रहे थे कि जो एग्रेशन शुरुवाती चर्णों में बीएसपी की तरफ से देखने को मिला आकाश वानन की तरफ से देखने को मिला वैसा धीरे धीरे जिससे से उत्तरप्रदेश में चुनाव आगे बढ़ता चला गया वो एग्रेशन दिखा नहीं मायोती ने चुनाव की कमान समाली और उसके बाद से टेंपो बीएसपी का डाउन होता चला गया और ये हम बार-बार कहे रहें कि ये संकेत भर है ये अनुमान है ये एग्जिट पोल है एग्जैक्ट पोल नहीं है लेकिन exit पोल जो संकेत दे रहें तो BSP के लिए फिलाल शुब संकेत नहीं है कोशिश कर रही है जो वहाँ लोगों से बाचीत हुई है सर्वे हुआ है जो हमारी टीम पहुंची वहाँ पर सर्वे करने के लिए और उन्होंने जो feedback लिया है उसके आधार पर ये एक तस्वीर नतीजे क्या है असल में वो तो चार्ज उनको क्लिए और अगर आप टॉप पर के साथ NDA के सरकार बनती हुई दिख रहे है इस बात की संकेत मिल रहे है एक्जिट पोल में 355 से 370 हाला कि 370 बीजेपी ने अकेले अपने लिए टार्गेट सेट किया था और NDA के लिए 400 पार की बात कही गए थी लेकिन जो magic नंबर्स चाहिए सरकार बनाने के लिए जालाने वाला है चार जून के बाद लेकिन एक्जिट पोल संकेति ये दिने कि 125 से 140 सीटों के करीब इंडिया ब्लॉक सिमट सकता है अखलेश यादों ने कहा था कि 140 से नीचे बीजेपी को मिलेगी जो जनता है 140 से नीचे बीजेपी को समता के रख देगी लेकिन यहां अगर हम exit पोल की देखे तो exit पोल में maximum 140 INDIA गडबंदन को जाती हुई सीटे दिख रही है अधर्स एक बहुत बड़ा फैक्टर 42 से 52 हा लेकिन अगर 355 से 370 या 370 तक एंडिये जा रहा है तो फिर बहुत जादा वहां पर अधर्स की भूमिका रह नहीं जाती में इनका मकाबले बीजेपी और एंडिये को फाइदा हो रहा है कॉंग्रिस के प्रदेशन में मामूली सुधार देखने को मिल रहा है दोहजार उन्डीस की मुकाबले और इंडिया गडबंधन को 125-140 सीचों का अनुमान है और यूपी सरकार्यों मंतरी योगेंदर पाद्ध्याई जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं योगेंदर जी बहुत स्वागत है आपका न्यूज 18 पर सर इस मेगा एक्जेट पोल की जो पिक्चर है अभी तक की वो आपके लिए शुब संकेत एक अच्छी खबर 355 से 370 तक आप समूचे देश में जा रहे हैं और उत्तरपदेश की बात करें तो 68 से 71 सीटे बीजेपी या यूँ कहें के इंडिया यहां पर जीत रहा है जी यह आपके आकलन है और अच्छा ही हमारी चुछ रंकेत है लेकिन इसमें मैं मैं कुछ कहना चाहूंगा कि मोधी जी और योगी जी का नेत्रत प्रक्रेश्ट है अमिश्चा जी की कुशल रणनीती आर एसस के कुशल प्रबंदन और व्यापक जन्सम पर तथा कारकरताओं के परिश्टम के परणाम 400 पार निश्चित रहेंगे क्योंकि अभी जो डॉल्टरम में लग रहा है या पेंडलों की तरफ सीटे लग रहेंगे वे भी हमारी तरफ हैंगी और जो मोधी जी का नाराथा 400 पार वे निश्चित रूप से पूरा होगा यह 400 पार का आखड़ा आपको कहां से लग रहा है कहां से यह कमी जो है वो पूरी होगी साउथ से और सीटे आपको मिलने की उम्मीद लग रही है या फिर नॉर्थ में कि देखे साउथ से पहली बार हम बहुत आगे हो गयाएंगे और शाउथ में इस्थिति यह रहेगी कि इंडी गटबंदन और एंडी यह लगवग दरावर के इस्थिति पर आएंगे और आगे हम यूपी बिहार बंगाल इसमें बहुत बड़ता हसल करना कई जगे तो क्ली क्लीन स्थिप घुज़राथ हुआ दिल्ली हुआ आपका हेंचल हुआ उत्रा खंड हुआ यहां तो क्लीन स्थिप करने वाले हैं हम और एंपी में भी क्लीन स्थिप करेंगे तो ऐसे इस सतिफिति लोग मिश्य को से 400 पार करने वाले हैं योगें जी विपक्ष लगातारे कह रहा था कि दस बरस की आपकी सत्ता उसके खिलाब जो महौल है वो और दूसरा ये भी कहा जा रहा था विपक्ष की तरफ से कि अंडर करंट है एक अंडर करंट है जो कि वोट में कनवर्ट होगा और हमारी जीत होगी अब कह सकते हैं संकेत इस बात की मिल रहे हैं कि वैसा कुछ भी नहीं था दस वरस के आपके कामकास से लोग खुश हैं सिर्फ देश की जनता वलकि उत्तरप्रदेश की विजनता डेबल इंजिन की सरकार की उपलब्दियों से और कामकास से लेकिशोराहों पर चर्चा और चूले पर विचार हमारे जो लोदी जी और जोगी जी और अमिर्शा की कुशल रण में थी चूले तक पहुत चुकी थी जो साइलेंट वोट अंडर करण वों तो समझ में नहीं आ रहा था जिस अंडर करण को अपने लिए समझ रहे होंगे वो अंडर करण वास्ता में बीजेपी लिए था और यही कारण है कि चार सापार का जो हम आपको अश्वास वेख कर रहे हैं वो विश्वास इसलिए वेख कर रहे हैं उस अंडर करण को किसी देंगी देखा है जो चूले और चोके से निकल कर वो डालने जाता है जी लेकिन बिहार के अगर हम बात कर लें चुकि आप उत्तरप्रदेश की राजनीती देख रहे हैं तो बिहार को भी करीब से देख रहे हैं वहाँ पर 2019 के मुकाबले नुकसान होता देख रहा है बीजेपी को एंडिये को नितीश जी के साथ फिर से जाना और बार-बार आना जाना और जिस तरह से जाती है जनगरना और आरक्षन के मुद्दे को आरजनी ने उठाया क्या उसका नुकसान होता दिख रहा है जाती मुद्दो को उठा कर हम कोई सस्ती लोग पिर तहां से लहीं करना चाहते है भारती जन्ता पार्टी और हमारे पूर में जनसंग ये शैशो काल से ही राश्ट्री भुद्धों पर राज़नीती करते रहे राश्ट्री हित्की बात करते रहे भला ही हमें विलंभ हुआ अपने विचारों की स्थाफ़ना में एक समय लगा लेकिन आज जन्ता के समझ में आ लग रहा है कि उनके साथ आने से और चोद्री साब को भारत रतन देने से पश्चिम के हवा बदल गई या पहले सी आपकी फेवर में थी ये मैंने बताया आपको कि बोधी जी का व्यक्तित योग और योगी जी का व्यक्तित बालों के क्रतित और अश्चा जी पाते इतना संगम बना और संगम ने उस संगम की बाल में इस सब विपक्षी दल धराश ही हो गई जो इंडी गठवंदन अभी शाम तक प्रूल सोनब्य की बात कर रहा था तो सिवट कर सो क्या स्पास रह जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद News 18 से बात चीट करने के लिए तो फिलहाल जो एक्जिट पोल के नतीजे हैं उसे लेकर वो कह रहे हैं कि अभी और भी जादा सीट्स एक्जिट पोल में जितनी सीट्स दिख रही हैं उससे कहीं जादा सीट BJP एक्चुल में एक्जाक्ट पोल में हासिल करेगी ये दावे BJP की ओर से बार बार किये जा रहे हैं आदेटी की तरह 2024 में भी वो आगे चल रही हैं और कहा ये जा रहा था कि कोंग्रिस ने एक रणनीती के तहत यहां अमेठी में स्मृति रानी के खिलाफ कैंडिडेट खड़ा किया है ऐसा candidate जिससे मात दिलवा सकती है पार्टी स्मृतिरानी को लेकिन exit पोल में भी इसमृतिरानी आगे चल रही है रवी किशन गोरकपुर से चुनावी मैदान में वो भी exit पोल में आगे हैं आजे मिश्वा टेनी जो कि एक बार फिर से खीरी सीट से चुनावी मैदान में थे जिनके खिलाब ये कहा जा रात है कि माहौल इस बार ठीक नहीं है मतलब हवा उनके खिलाब बह रही है वो भी एक्जिट पोल में फिलाल आगे चल रहे हैं तब ये की खीरी सीट पर एक बार फिर से कमल खिल सकता है उपी के बड़े बड़े चेहरों की तस्वीर भी देखिए अखिलेश यादो समाजवादी पार्टी की ओर से कन्नोज से चुनाव मैदान में और वो आगे कन्नोज में अखिलेश यादो आगे चल रहे हैं उत्तरप्रदेश के तमाम बड़े चेहरों के स्थिति क्या है एक्जिट पोल में वो फिलाल हम आपको दिखा रहे है जिम्पल यादो समाजवादी पार्टी वो आगे चल रहे है मैनपुरी में मौझूदा सांसर भी मैनपुरी से और कैंडिडेट भी समाजवादी पार्टी की और वो भी आगे चल रहे है मैनपुरी में ये तस्वीर देखिए ये बड़े चेहरे हैं ये वो चेहरे हैं जिनकी साख कह रहे हैं कि दाव पर लगी है राय बरेली में राहूल गांधी आगे चल रहे हैं सोनिया गांधी राज्यसभा गई ये सीट पर कॉंग्रेस के सांसर राहूल गांधी वो चुनाव लड़ रहे हैं जो वाइनाट से सांसर वाइनाट से भी कैंडिडेट और यहां राय बरेली से भी चुनाव लड़े वही अनिल बलूनी पॉडी से वो आगे चल रहे हैं अनुराग ठाकुर भी बढ़त है अनुराग ठाकुर भी आगे चल रहे हैं तो इस तरह से एक्जिट पॉल में क्या तस्वीरे सामने उभर कर आई है वो न्यूज एटीन आपको दिखा रहा है और एक्जिट पॉल की बीच ब्रजेश पाठक का बयान आया है इंडिये सरकार बनाने जा रही है ये कहना है डिप्टी सीम का जनता ने विपक्ष को पूरी तरीके से नकार दिया है ये भी काए ब्रजेश पाठक ने नित्त्र में सरकार बनाने जा रही है और उत्तर प्रदेश में 80 के सीचीटे राज़ा गटबनन भारती जन्ता पार्टी जीतेगा और एक तरफा भारती जन्ता पार्टी चुनाव जीत रही है मानी मोदी जी की गरीब कल्याणे जन्जन में पहुची है और दूसरी तरफ समाजबादी पार्टी कॉंग्रेस के गटबनन को जन्ता ने बूरी तरहे नकार दिया है यह जाईर से बात है एकजिट पॉल में जो तस्वीर सामने आ रही है आकड़े सामने आ रहे है वो बीजेपी को उत्साहित कर रहे है उत्राखंड में बीजेपी क्लीन स्वीप कर सकती है एकजिट पॉल के मताबिक बीजेपी सभी पांच सीट जीत रही है तीसरी बार clean sweep कर सकती है बीजेपी उत्राखन में कॉंग्रेस का खाता भी नहीं खुल रहा है खाता खुलना यहाँ पर मुश्किल नजर आ रहा है मतलब जैसा मैंने आपको कहा कि 2014-2019 में बीजेपी ने सभी 5 सीटों पर जीत दर्ज कियो और इस बार 2024 में बी संकेत उसी बात की मिल रहे हैं कि 5 सीटे बीजेपी के खाते में जा सकती है एक्जिट पोल इस तरफ इशारा कर रहे हैं कॉंग्रेस के उमीद थी कि एक दो सीटों पर fight है यहां पर तस्वीर बदल सकती है 2019 के मुकाबले लेकिन फिलाल एक्जिट पोली संकेत दे रहे हैं कि नहीं उत्राखन की पांचों सीटों पर एक बार फिर से कमल खिल सकता है तो उत्राखन की बात की जाए एक्जिट पोल के मुताबिक वहां के बड़े चेहरों की बात करें तो बीजेपी जो पांचों कैंडिडेट हैं पांच सीट पर वो जीत रहे हैं एक्जिट पोल के मुताबिक कॉंग्रेस को एक बार फिर नुकसान उठाना पड़ सकता है जो एक्जिट पोल की बाते सामने आ रही है एक भी सीट कॉंग्रेस के खाते में जाती नहीं दिख रही है एक्जिट पोल के मुताबिक सियम पुशकर सिंग धामी का बयान आ गया है सभी एक्जेट पोल में भाचपा एंडिये को बहुमत दिखाए गया यह आकले चार जून को और आगे बढ़ेंगे यह प्रधान मंतरी की नीतियों और नियत की जीत है यह कहना है उत्राकर्ण की मुक्य मंतरी पुशकर सिंग धामी का जो कि एक्जेट पोल के जो संकेत मिल रहे हैं उससे खुश है और वो कह रहे हैं कि आकला चार जून को और आगे जाएगा तो एक्जेट पोल में एंडिये को बहुमत सियम धामी इससे उत्साहित जिस दिन चार जून को रिजल्ट आएगा और जैसे जैसे मदगरना प्रारंब होगी यह आगे बढ़ते जाएंगे और मोदी जी तीसरी बार परचंड जीत के साथ देश के प्रधान मंतरी बनेंगे यह जीत भारत के मोदी जी के 140 करोड परिवार जनों की जीत है उनकी नीती और नियत की जीत है गरीब कल्यान सुसासन की जीत है जो उन्होंने देश के लिए अपना एक एक पल और एक एक छण लगाया है यह उसकी जीत है और यह एतिहासिक होगी तो उत्राखंड के मुख्य मंतरी पुश्वर सिंगधामी बता रहे हैं कि जीत जो मिलने वाली है वो एतिहासिक होगी एक जीत पोल में जो आकड़े आ रहे हैं उसे कहीं जादा एंडिये के खाते में सीट आने वाली है यह दावा उत्राखंड के मुख्य मंतरी का और साथ ही वो ये कह रहे हैं कि श्रे पूरी तरह से प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी को जाता है यानि कि अभी सही बधाय देने का सिलसला भी शुरु हो चुका है NDA के नेताओं का और प्रधानमंत्री को श्रे दे रहे हैं जाहिर से बात है जब BJP चुनाव में उतरी थी तभी ये नारा दिया गया मोधी की गैरंटी और इसी गैरंटी के साथ BJP चुनाव में उतरी और अगर एक्जिट पोल में तमाम एक्जिट पोल में जो आंकड़े आ रहे हैं और जैसा BJP दावा कर रही है कि उससे जादा सीटे मिलेंगी तो जाहिर से बात है कि क्रेडिट प्रधानमंत्री को जाएगा और ये देखिए उतरा खंड की ये तस्वीर जहां पर नईया डूपती हुई कॉंग्रेस के एक बार फिर दिख रही है एक्जिट पोल के मताबिक बीजेपी को पांच की पांच सीटे पांच साथ जुड़िएगा क्योंकि चुनाओ मतलब नियूज 18 हम सबसे सटीक सबसे पहले आकड़े आपके सामने रखेंगे और हम बार बार इस बात का कह रहे हैं इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि अगर हम एक्जेट पोल लेकर आये हैं तो ये भी साइंटिफिक तरीके से लेकर आए हैं नंबर्स आगे पीछे हो सकते हैं कल को इस पर किसी के सहमती हो सकती है लेकिन हम एक ऑऔर बात करेंगे एक्जिट पोल के अभी तक के तस्वीर पर अब तस्वीरे धर्मेंद्र जी लगबग साफ हो चुकी हैं अभी ये एक्जिट पोल है तमाम चैनल से पर एक्जिट पोल है लेकिन जो NDA के नेता है वो अभी से बधाई और स्ट्रे देना शुरू कर चुके हैं गभी आपके स्क्रीं पर पुषकर सिंग धामी जी बदाई की बात कर रहे थे साइद यह नहीं जानते होंगे लोग की पुषकर शिंग ध्हामी खुँचुनाव हार के मुख्मंत्री बने हैं तो इस तरह के लोक्तांतRIक मुल्य को जीने वाले लोगों की बात को कितना जनता म मान नहीं करना चाहिए किशी को दूसरी बाद जो आप exit poll की कर रही है जो आप कह रहे हैं कि चीजे साफ हो रही है मुझे लगता है दुदली चीज को साफ कहने से कभी साफ होता नहीं है जो आपका sample है जो आपका exit poll है उसका sample size मैंने देखा 95,000 का है 95,000 का sample size है और मैंने इस बात को अभी और भी रखा था कहीं पर sample size को ले करके कि अगर हम पूरे देश के लोगसवाशीटों की बात करें तो 547 लोगसवाशीटे हैं और एक लोगसवाश में तकरीबन 2000 बूथ होते हैं तो अगर सारे बूथों की शंख्या हम सेंठी कवर कर रहा है यानि कि 10% बूथ पर एक एक आदमी आपने sample लिया हुआ तो आप नकार रहे हैं तो इसलिए को नकार रहे हैं और scientific way से नकार रहे हैं ये आप कहरे कि आपका जो नकारना है वो भी scientific way से scientific अगर मैं गलत हूथ आप मुझे सही कर सकती है मैं इसको मान लूँगा कि मैं गलत हूँ लेकिन अगर आप देखिये कि उसके बाद आप बूथो की संख्या को मैंने बता है फिर हम अगर ओटर्स पे चले जाएंगे तो आपने 2000 ओटर्स में भी एक ओट का लिया वो भी 10% तो 0.0001% इसकी अकुरेशियो मान सकते हैं जैसे आपके इस्टूडियों मालों पाहँ जालों काम करते हैं और एक आदिल से पूछे भाई किसकी सरकार बन रही है उसने बता दिया इंडिया गडवंदर की बन रही है तो आप चला दो कि पूरी तस्भीर साफ है अब इंडिया गडवंदर परचंड बहुमत के साथ सरकार बना रहा है तो ये बात मुझे थोड़ा सा अनुचित लगती है साइंटिफिक तरीके से बागी आपका पूल है उसका मैं स्वागत करता हूँ ठीक है धर्मेंजी 2022 के विदान सभा चुनाओं में आप लोगों ने में सर्वे किया था 400 सीट आप जीत रहे थे और समाजवादी पार्टी की सरकार बन रहे थी अखली शादोजी मुख्यमंत्री बन रहे थे तो गलत सही कोई भी हो सकता है आप भी गलत हुए थे हम ये कहीं नहीं रहे ना कि एक जो एक जिट पोल है 125 से कुछ जादा सीट हैं यहाँ पर इंडिया ब्लॉक के खाते में जा सकती है उनके नमबर जो है 125 से 140 है बिल्कुल तो देखें यहाँ पर यह जो कौन किसकी गाड़ी आगे निकलती है इस रेस में आपको यह रेस कॉर्स दिखा रहा है किसकी गाड़ी आगे निकलती है इन आकुरों के जरिये दिखें जो एक्जिट पूल में दिख रहा है दोरान जब मैं लोगों के बीच जा रहा था लगलग लोग सभाक शेत्र में घूम रहा था तो उस दोरान जब मैं माईक और कैमरे सीतल लोगों से बातचीत कर रहा था तो लोग यह कह रहे थे कि देखिए हमें ऐसा लग रहा है कि हो सकता है सीटे कुछ कम हो जाएं लेकिन सरकार भी जेपी के बनेगी मोदी जी कहा चुक लगेगी सत्ता पर वही काविज होंगे संकेत भी उसी बात की मिल रहे हैं एक्जिट पूल में वो अलग बाते की समाजबादी पार्टी और धर्मेंजी उसको खारिच कर रहे हैं अगेन मैं बोलना प्रजातांत्रिक देश है कोई इसको एक्सेप्ट करें कोई ना करें और देखिए देखने का तरीका होता है कि आप आदे भरे गिलास को देख रहे हैं या आदे खाली गिलास को दे रहे हैं देखने का तरीका होता है जहां तक एक जिट पोल की बात होती तो इसको को एक कहीं न कहीं एक रुजान दिखा रहा एक सोच दिखा रहा है देश की विचारः द्दारा दिखा रहा है कि किस तरब जारा है उसका स्वागत करना चाहिए जहां तक तक कि आर जीट की वाते हैं हार जीत लगी रहती, इंदरा गांधी भी एक जमाने महार गए थी और अटली भीहरी भाजपे साब भी आरग गए थे, हार जीत चुनाव में लगा रहता है, राजनीती है, कोई जीतेगा, कोई हारेगा, लेकिन यह जानना बहुत जरूरी होता है, कि दस साल के साशन करने के बाद भी उनकी पॉप्लिर्टी में अगर कोई कमी नहीं होती है, तो यह एक सारानी काम है, और कोई भी नेता, अगर प्रधान मंतरी को बधाई दे रहा है, तो अमिच जी मैं तो कहता हूँ, वो प्रधान मंतरी बधाई के योग हैं, आज के दिन में अगर भारती जंता प बज़े से बीजेपी के साथ जुड़ा होगा, अगर यह नारा ना होता तो क्या होता, मैं दो तथे रखता हूँ, देखिए एक अप्रूवर रेटिंग आई थी मोधी जी की, तो अकरीमन 25 परतिशत उनको बताया गया है, यह रहते हैं तो 25 परतिशत का इजाफा हो जाता, नई रहते हैं तो 25 परतिशत कम हो जाता है, तो क्या यह जलवा अभी का हैं मैं, दस साल की एंटी इंकमन्स लेगे या, दूसरा मैं इनका और रेटिंग दे रहे हैं, एक कंपने एजनसी ने रेटिंग की थी, सेप्तमबर 2023 में किया था तो अप्रूवर रेटिंग जो मोध नहीं होना चाहिए, बिल्कुल विपक्षों ससर्ट होना चाहिए, लेकिन विपक्ष कहीं न कहीं पाल्ट जो सस्ताधारी पाल्टी है, उसको घेरने में असक्षम रहा है, अभी एक अखलेश यादो जी ने वेक्तव दिया तो कुछ दिन पहले हमी जी आप तो कवर करते है यूपी आपको पता है, हम 79 सीट जी रहा है, जीत रहा है और एक सीट, अब देखी परिपक नेता है, बड़े नेता है, रास्टी अद्यक्ष है और पूर मुख मंतरी है किसी प्रदेश के इस तरह का बयान कहीं ने कि उनकी दिखाता है कि उनकी दूर दर्शिता कितनी है, लेकि आप नारे दे सकते हो, कि हम 500 के पार, 600 के पार, 200 के पार, जो भी नारे देना चाहों दे सकते हो, लेकिन इस तरह की गरंटी नहीं दे सकते हो, जब आप किसी को घेरते हो, वो पार्टी को घेरने कोशिश कर रहे हैं, बहुत अच्छी है, प्लांगी में अच्छी है, तो उनसे दुगना आपको काम करने की ज़रूत है और वो काम करने हमें लगता कहीं विपक्षी एस पर एजिट पोल विपक्षी डल है कहीं ने कहीं फेल हो गए हैं उनको आत्म मंथन आत्म चिंतन करने की ज़रूत है तो मैं उनसे यही कहा कि मतलब आपको लग रहा है कि रविदास मेरोतरा राजनात सिंग को हरा देंगे तो वो भी हसने लगे तो मतलब यही कि अगर आपके पार्टी नेताओं और कारेकरताओं को इस बात का वरोसा नहीं कि हम 79 जीत जाएंगे तो एक पार्टी का राष्ट्र देक्ष एक प्रदेश का पूरु मुक्हिमंत्री इस तरीके का बयान दे तो वो थोड़ा हलका नहीं हो जाता है धर्में जी आमें जी देखे ऐसा है कि अगर आप मत को चावल के बराबर समझने लगें और इश्की भी वावाई कोई करें तो उसका तो जबाँ मेरे पास न नहीं पग गया है एक दाना निकाल कर चेक कर लेते हैं पगया नहीं पगया है अमें जी दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र के प्रदान मंत्री आदर्णी मोदी जी इसी देश के नागरी को घुश पैठिया बोले तो परिपक्वता आप लोग कह सकते हैं इसी देश के अगर मात्री सकती के मंगल सूच छीने की बात करें तो आप उसको भी कहेंगे कि बहुत बड़ी परिपक्वता है देश के प्रदान मंत्री की अगर इसी देश में प्रदान मंत्री मुझरे की बात करें और लाल्टेन को मुझरे से चोड़ा मैं पूरवांचल कर रहने वाल कि जो लालतेन है वो एक सिम्बल है और भारत के संस्क्रते में कोई भी जो रोसनी देने वाली चीज है सबना और शुनाव देयात क ये उद्धेश था और उस जो शिंबल के आप बात करें जो अंधेरे को रोसनी देता है उसे मालक्षमी के बराबर माना जाता है और अगर इस देश के प्रधान मंत्री उस मालक्षमी की तुलना जाके मुझरे में कर दें वह उनकी परिपकता हो जाती है धर्मेंदर जी उसी लाल्टेन के राज में बिहार में क्या होगा हुआ ये तो भी देखा ना 15 साल तक बिहार किस तरह से पीचे होता चला गया बिहार में तमाम मिल्स बंद होते चले गया वहां का रोजगार दूसरे प्रदेशों में चला गया वहां के लोग मजदूर की तर तो बहुत मजबूती के साथ बना था ऐसा लगा था कि हां कुछ कर गुजरने का इरादा है इन तमाम राजनतिक दलोकार ये इकटे हुए है लेकिन जैसे ही 22 जन्वरी को भगवान रामलेला की प्रांट प्रतिष्ठा होती है वो भवे समारो होता है ठीक उसके आसपास नहीं पॉकेट्स में लड़े मेंका जी आप आप जिस तरह से बता रही हैं कि गड़बंदन पहले मजबूत था अगर गड़बंदन इंडिया गड़बंदन मजबूत नहीं था तो इस देश के प्रधान मंत्री ने दो चरण के चुनाओं के बाद क्यों नहीं अपने नहीं क्यों कर रहे थे इसका मतलब इंडिया गड़बंदन मजबूत था तभी तो ऐसा कर रहे थे लेकिन मजबूती की मजबूती की आप बात कर रहे हैं सवाल कहां पर गे हम आपकी बात को माल लेते हैं कि आप करें कि इंडिया गड़बंदन मजबूत था लेकिन सवाल क की जितनी सीटें हैं सब जगे देखा जाए जो इंडिया गठबंदन का स्कोर आ रहा है उत्तर प्रदेश में जो सीटें आ रही है वो कैसे माने जो एक्जिट पोल की तस्वीर है उसमें कैसे माने कि आप मजबूत थे अगर मजबूत थे तो जनता का सबर्थन इस एक्जिट पोल की फिगर्स में क्यों नहीं दिखा है वो अमेजी आप खुद भी कह रहे हैं कि ये एक्जिट पोल है एक्जिट पोल नहीं है इसलिए मैं कह रहा हूँ चार तारीक को अगर इंडिया गठबंदन को पचास प्लस सीटें उत्तर प्रदेश में नहीं मिलेंगी तब आप इंडिया गठबंदन को कीलियर मेंडेट पूरे भारत में नहीं मिलेगा फिर भी हम बैठ लेंगे फिर आप मुसे कहना कि तुम इस दिन कह रहे था एक तारीक को कि भाई इंडिया गठबंदन मजबूत नहीं है कहां चली गई मजबूती आप सेमत इतना बड़ा पतला हो जाएगा क्या एक्जट पोल की फिकर्स में और जो रिजल्ट चार तारीक को आएंगे क्या इतना बड़ा अंतरा आप देखते हैं देखी जो इंडिया एलाइंस अब मैं आज कल इंडिया एलाइंस इसलिए बोलने लगाओ कि किसी को बुरा ना लगे देखी इंडिया एलाइंस जोने नंबर दिया है 295 या 290 हमें तो सरफ 290 बेस है बेस चलिए मैं बेस मान लेता हूं छोड़ दीजे अपर साइड यह बताई 290 का सरवी आकड़ा दे दें आप बैट के टीवी डीवेट में कहां से कहां से आएगी तो आकड़ा नहीं है क्योंकि उत्तर प्रदेश के बगर आप देश में साशन नहीं कर सकते हैं यह मान के चल लिजे आप 39 सीट के भरोसे जी रहे हैं जो तमिल नाडू में उसके बाद बताईए बढ़ी सीटे आप दों को एक मिनट के लिए रोकना चाहूंगी एक्जिक पॉल पर रिएक्शन भी आ रहे हैं वो रिएक्शन भी अपने दर्श्चो को सुनाते हैं कि किस तरह से एक्जिक पॉल को तमाम दल के निता ले रहे हैं दिए बहुत बड़ी बात है और मुझे तो लगता है आने वाले समय में मोदी जी नहरू जी का रिकॉर्ड भी तोड़ेंगे अगर 10% जाएडा हुआ तो 345 आएगे एक्शन्स को सुन रहा है और धर्मेंद रियादा प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के वह हमारे साथ जुड़े गए है संजर आना लाजनितिक वसली शक है संजर जी जो सवाल आपने खड़ा किया उसके साथ मैं दर्मेंद यादा वी के पास आऊँगा सवाल के हाँ पर यह कि इंडी गट बंदन जो 295 या 290 जिन सीटों की बात कर रहा है संजर आना जी भी जाना चाहते हैं और तमाम जो लोग हमें सुन रहे हैं देख रहे हैं इस वक्त वो भी जाना चाहते हैं यह फिगर जो आपने आउट किया इंडी गट बंदन ने आखिर कहा किस किस राज़ से कितनी सीटें आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं और आपको लगता है चाहर तरीक को वो वाकई में पूरा होते हुए इस देश में दिखाई देगा अमिद देखिए भारती जनता पार्टी अगर साउत में कुछ अच्छा कर रही है चाहे तेलंगाना का बात करें आप राधस्तान तेलंगाना की बात कर लेजिए आंदर परदेश के बात कर लेजिए और एकाँ छोटे परदेश के और बात कर लेंगे बेस्ट बंगल में मान के चलता हूँ कि पांस सीटों का नुक्सान होगा भारती जंता पार्टी का अगर आप देखोगे कि पूरे इलेक्शन के दौरान भी यही दिखा कि जो वेपक्ष के नेता थे वो खुद का फिगर तो नहीं दे रहे थे कि वो कितना लाने का दावा कर वो बार-बार कह रहे थे कि NDA को 400 पार नहीं आएगा उनको आएगा 140 लेकिन अपना कितना अगर नहीं बताए आज भी आप वही कर रहे हैं कि कहां BJP और NDA की सीटे कम होगी खुद की कहां बढ़ेंगी ये नहीं बता रहे हैं आप मेन का जी उत्तर प्रदेश को मैंने बताया आपको वो समाजवादी पारटी और S fate अल्げ और देंजी कहा था कि इंडिया-घवंदन दोसो पंचानवे पलर सीट पाने की बात कर रहे हिए तो हम दोसो पंचानवे प्लस सीट पाने की बात कर रहे हैं तो उसको दुबार रिपीट इसले मैंने नहीं किया ठीक है वो 295 वाला आकड़ा अब आया है पूरे इलेक्शन की तोरा नहीं आया था संजेर रान जी आप कुछ कहना चाहते हैं लेकिन आपके पास आएंगे उससे पहले कुछ कारण ये कि जिस प्रकार मोदी जी ने गरीबों को जोड़ने का काम किया है नए वोट कहां से आ रहे हैं नई सीटे आ कहां से रही हैं जो गरीब लोग हैं जो अनुसूचित जाती जन जाती के सदस्से हैं उनके लिए जितना काम मोदी जी ने किया है आज भर-भर के वोट हमारी बढ़ने वाली यूपी में और साथ साथ वोड परसेंटेज हमारा बहुत व्यापक तोर पर बढ़ रहा है। अन्य को 0 हालांकि INDIA के लिए भी यहाँ खोशी की बात है क्योंकि जो सीटे बढ़ी है वो INDIA की भी बढ़ती हुई दिख रही है बीएसपी शून्य होती दिख रही है और बीएसपी के खाते में पिछली बार जो 10 सीटे गई थी तो कह सकते हैं वो NDA और INDIA के खाते में जाते ह तो इस बार धर्मेंदी शायद इससे सहमत नहीं होंगे हम उनका रियक्शन चाहेंगे लेकिन यहाँ पर कुछ और ग्राफिक्स हमारे पास आ रहा है उनको भी हम दर्शकों को दिखा रहे हैं इस वक्त और ये ओवराल ग्राफिक्स भी हम आपको अब दिखाने जा रहा है क कि ओवराल क्या ग्राफिक्स में तस्वीर उभर रही है ये आप देखिए मेगा एक्जिट पोल में जो तस्वीर उभर कर आई गया है 355 से 370 यानि भारतिये इंता पार्टी जिस बात को कह रही थी जेपी नडडा ने जिस स्टेट्मेंट को कहा कि 370 से ज़्यादा सीटे हम आएंगे एक्जिट पोल कहीं ने कहीं उसके करीब यहाँ पर जरूर में इनका दिखाई दिए रहा है 355 से 370 लेकिन ये एक्जिट पोल है इसको हम लगातार साफ कर रहे हैं बिलकुल ये एक्जिट पोल है इसको नहीं है लेकिन साथ ही हम ये भी कह रहे हैं कि जिस साइंटिफिक वे से एक्जिट पोल के लिए हमने सर्विकर वाया है उसके आधार पर ये हम दावा कर सकते हैं कि नतीजे लगबग इसी के आसपास होने वाले है चार जून को नतीजे क्लेर हो जाएंगे चार जून को दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा जनता ने क्या मेंडेट दिया है इवियम में क्या रिकॉर्ड हुआ है वो सब कुछ चार जून को क्लेर हो जाएगा लेकिन उससे पहले एक्जिट पोल इस वक्त आपके सा पूरे चुनाओं के दोरान दावे हुए और अब एक्जिट पोल के बाद भी दावे बदस्तूर जा रही है धर्मंद्रियादों कह रहे हैं कि तस्वीर पूरी तरह से बदल जाने वाली है आप देख लेना कि आई एंडिया गडबनन लगबग इतनी सीटों के साथ सरकार बन लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि 355 से 370 यह फिगर्स यहाँ पर एक्जिट पोल में निकलकर सामने आ रहे हैं धर्मंद्यादाव एक छोटा से रेक्शन में चाहूंगा आपका उत्तरपदेश की असी सीटों की तस्वीर और देश की तस्वीर पर भी हम आपसे बात करें झाल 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 झाल